परिचाय ताखी, तुम इन संख्याओं को एक कोश्ठक में क्यो लिख रही हो? ये केवल एक कोश्ठक नहीं है क्या तुम भूल गए? हमारे गणित के शिक्षक ने दो दिन पहले हमें क्या सिखाया था? अरे हाँ, आव्यू, तो क्या तुम किसी प्रश्ण को हल कर रही हो? हाँ, मैं आव्यू के परिवर्थ निकाल रही हूँ परिवर्थ? वो क्या है? लगता है कि तुम कक्षा में उपस्थित नहीं थे शिक्षक ने हमें आव्योह का परिवर्थ निकालना सिखाया था अरे, क्या तुम बता सकती हो कि परिवर्थ कैसे निकालते हैं? हाँ, जरूर, आओ, मैं तुम्हें समझाती हूँ उद्देशे इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे आव्योह का परिवर्थ ग्याद करना परिवर्थ के गुण धर्म को समझना सम्मेत तथा विशम सम्मेत आव्योह को परिभाशित करना आव्योह पर प्रारंभिक संक्रियाओं को जानना प्रारंबिक संक्रियाउं द्वारा एक आवियू का व्यूत करम निकालना आवियू का परिवर्थ एक वो आवियू है जो एक दिये गए आवियू की सभी बंग्तियों को संभों में तथा इसके विप्रीत या परिवर्थित करने से निर्मित होता है आवियो एक के परिवर्थ को इस प्रकार लिखा जाता है उधारनार्थ आवियो पंक्ति अनुसार पहली पंक्ती एक दो तीन दूसरी पंक्ती चार पांच छे का परिवर्थ बराबर है आवियो पंग्ति अनुसार पहली पंग्ती 1-4, दूसरी पंग्ती 2-5, तीसरी पंग्ती 3-6 के आवियो के परिवर्त के गुण धर्म यहां आवियो के परिवर्त के निम्ने लिखित गुण धर्म दिये गए हैं परिवर्थ के उधारण यदि A दिया गया है तब सिद्ध कीजिए कि आवियू A का परिवर्थ गुणा A बराबर है तस समक आवियू के A दिया गया है अतैव इसका परिवर्थ A डैश आवियू पंक्ति अनुसार पहली पंक्ती कॉस अलफा माइनस साइन अलफा दूसरी पंक्ती साइन अलफा कॉस अलफा है ए परिवर्थ तथा एका गुणन करके हल करने पर हमें प्राप्थ होता है एका परिवर्थ ए बराबर है तस्समग आवियू के इती सिध्धम सम्मित तथा विशम सम्मित आवियू आवियू के दो महतपूर्ण वर्ख हैं जिनहें परिवर्थ संक्रियाओं के संदर्भ में संग्षिप्त रूप से परिभाशित किया जा सकता है सम्मित आवियू एक वास्तविक आवियू A को सम्मित कहा जाता है, यदि आवियू A का परिवर्थ बराबर हो आवियू A के, एक सामान ने दू गुणा दू सम्मित आवियू है, विशम सम्मित आवियू एक वास्तविक आवियू A को विशम सम्मित कहा जाता है, यदि आवियू A का परिवर्थ बराबर हो आवियू रिण A के, यहाँ A एक सामान ने दू गुणा दू विशम सम्मित आवियू है, प्रमाय एक, वास्तविक संख्याओं की प्रविश्टियों समेत किसी वर्ग आवियू A के लिए A जमा A- एक सम्मित आवियू है, तथा A घटा A- एक विशम सम्मित आवियू है, प्रमाय दू, किसी भी वर्ग आवियू को एक सम्मित तथा एक विशम सम्मित आवियू के रूप में व्यक्त किया जा सकता है, उधारण, सिध्ध कीजिये की दिया गया आवियू A एक विशम सम्मित आवियू है, हमें A दिया गया है, अथा A परिवर्थ निम्न है, हम देख सकते हैं कि ये घटा A के बराबर है, अथैव A- बराबर घटा A, इस परकार A एक विशम सम्मित आवियू है, आवियू पर प्रारंभिक संक्रियाएं रेखिय प्रणाली को हल करने, अथवा वियूत करम निकालने में आवियू के लिए प्रारंभिक संक्रियाएं वहत्पून भूमी का निभाती हैं, उनका प्योग अन्य करनाओं के लिए भी किया जा सकता है, एक आवियू पर छै प्रकार की प्रारंभिक संक्रियाएं अथवा रुपान तरण किये जाते हैं, जिन मेंसे तीन पंक्तियों तथा तीन इस्तंभों पर होती हैं, हम केवल प्रारंभिक पंक्ती संक्रियाओं की जड़्चा करेंगे, किन्तो आप इन्हें आसानी से इस्तंभों में बदल सकते हैं, प्रारंबिक पंक्ती संक्रियाएं दो पंक्तियों का रूपांतरण एक अशुने संक्या के साथ एक पंक्ती का गुणा करना एक पंक्ती में किसी अन्ने एक पंक्ती को एक संक्या से गुणा करके जोडना प्रारंबिक पंक्ती संक्रियाएं चलिए अब बारी-बारी से इन्हें देखते हैं। प्रतिकात्म घ्रूब से आईवी पंक्ती के अव्यवों में जैवी पंक्ती के संगत अव्यवों को के से गुणा करके जोडने को निम्न द्वारा निरूपित किया जाता है। जब इन संक्रियाओं को पंक्तियों पर निश्बादित किया जाता है तब इन्हें प्रारंभिक पंक्ती संक्रिया कहा जाता है। तथा जब इन्हें संभूं पर निश्बादित किया जाता है तब इन्हें प्रारंभिक संक्रिया कहा जाता है। व्यूद क्रम्डिये आव्यू एक एन गुणा एन आव्यू एको गैर विलक्षन अत्वा व्यूद क्रम्डिये कहा जाता है यदी और केवल यदी एक एन गुणा एन का आव्यू बी का स्तित्व इस तरह हो कि ए बी बराबर बी ए बराबर आई एन जहां आई एन एक तस्समग आव्यू है आव्यू बी को A का व्यूत करम आवियू कहा जाता है इस उधारण को देखें यहां A तथा B दिये गए है हम आसानी से जान सकते हैं कि A B बराबर B A बराबर तस समग आवियू इस प्रकार A व्यूत करम डिये है तथा B उसका व्यूत करम है प्रारंबिक संक्रियाओं तवारा आवियू का व्यूत करम आवियू का व्यूत करम ग्याद करने का ये एक मसेदार तरीका है हम पंक्तियों के साथ आसपास नजर टालते हैं जोडना, गुणा करना तथा उनका गमा गमन करना जब तक हम तस्वमक आवियू, आई के भीतर आवियू, ये नहीं बना लेते तथा एक तस्वमक आवियू में बतलाव करने से ये जादुई धंग से व्यूत करम में बदल जाती है प्रारंबिक पंक्ति संक्रियाएं साधारन संक्रियाएं हैं जैसे पंक्तियों को जोड़ना, गुणा करना तथा गमा कमन करना। आईए हम अगली स्क्रीन में एक उधारन के माध्यम से इसे समझते हैं। उधारन एक आव्यूत करम ग्याद कीजिए। हम आव्यू ए से शुरू करते हैं और इसे एक तस्समक आव्यू आई के साथ इसके आगे लिखते हैं। ये समवर्धित आव्यू कहलाती है। अब हम ए यानि बाइं तरफ के आव्यू को तस्समक आव्यू में बदलने के लिए अपना सर्व श्रेष्ट प्रयास करते हैं। तथा इस पर हर संक्रियां को लगा कर आव्यू को चढ़ा कर दाया पक्ष बनाते हैं। किंदू हम केवल प्रारंविक पंग्टी संक्रियां ही कर सकते हैं तथा हमें ये पूरी पंग्टी के साथ करना होगा। आव्यू आई के बाद आव्यू एसे शुरू करते हैं। इस उदारण में हमारा पहला कदम पंग्टी दो में पंग्टी एक को जोड़ना है। फिर पंक्ती एक में पांच से भाग दें, तथ पस्चात प्रथम पंक्ती का दो गुना लें, तथा दूतिये पंक्ती से इसे घटाएं, घटा एक बटे दो से दूतिये पंक्ती को गुणा करें, अब दूतिये और तूतिये पंक्ती को गमा गवन यानि आपस में बदलें, अ अंतता त्रितिये पंक्ती को दुतिये पंक्ती से घटाएं और हम टून कर चुके हैं। उधारण एक्स ग्याद कीजिये यदि निम्न आवियो दिया गया है। अब गढ़ना करके हल करने पर हमें प्राप्त होता है एक्स बराबर प्लस माइनस चार वर्कमोल तीन। उधारण दिये गए आवियो का व्यूत करम ग्याद कीजिये। माना कि ए दिया गया आवियो है। हम जानते हैं कि ए को ए आही के रूप में भी लिखा जा सकता है। अब गढ़ना करके हल करने पर हमें प्राप्त होता है। इस समी करन में बाइन तरफ हम देख सकते हैं कि आवियो की प्रथम पंक्ती के सभी अव्यव शून है। अदैव ए के व्यूत करम का अस्तित्व नहीं है। क्या आप जानते हैं एक आईता कार आवियो व्यूत करम आवियो के अभिभूत नहीं होता है। चुकि गुणन B A तथा A B को परिभाशित तथा समान करने के लिए ये आवशक है कि आवियो हों, A तथा B समान कोटी के वर्क आवियो हों। यदि आवियो B आवियो A का व्यूत करम है, तब आवियो A भी आवियो B का व्यूत करम होगी। व्यूत करम आवियो की अध्यूतियता एक वर्क आवियो का व्यूत करम। यदि अस्तित्व में हो तो वो अध्यूतिय होता है। यदि A तथा B समान कोटी की व्युतक्रम निये आवियों हैं, तब AB का व्यतक्रम बराबर होगा B के व्यतक्रम गुणा A के व्यतक्रम के. स्वारांश आए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं. यदि A पराबर AIJ M कुणा N है, तब A- अथवा A का परिवर्त बराबर AJI N कुणा M, यहां आवियों के परिवर्त के निमने लिखित गुणधर्म दिये गए हैं. आवियों A एक सम्मित आवियों है, यदि A- पराबर A हो, किसी वर्ग आवियों को एक सम्मित तथा एक विशम सम्मित आवियों के योगफल के रूप में निरूपित किया जा सकता है. एक आवियों की प्रारंभिक संक्रियाएं इस प्रकार हैं, यदि A और B दो वर्ग आवियों इस तरह से हैं, कि A-B बराबर B-A बराबर आई, तब आवियों B आवियों A का वियोत करम होती है, तथा A वियोत करम त्वारा निरूपित किया जाता है, तथा आवियों A आविय पी का वियुत्करम होती है एक वर्ग आवियु का वियुत्करम अद्वित ये होता है यदि अस्तित्व में हो तो